प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है अध्याय छः, रैखिक असमिकाएँ भाग एक। इसमें हम पढ़ेंगे भूमिका, असमिकाएँ, एक चर राशि के रैखिक असमिकाओं का बीजगणितीय हल और उनका संख्या रेखा पर निरूपण, इनके ऊपर आधारित प्रश्न। भूमिका। बच्चों, पिछली कक्षाओं में हम एक चर और दो चर राशियों के समीकरणों तथा शाब्दिक प्रश्नों को समीकरणों में परिवर्तित करके हल करना सीख चुके हैं। जैसे कि समीकरण तीन एक्स प्लस पाँच बराबर दस को हल करना है हमने, तो ऐसे प्रश्न या शाब्दिक प्रश्न जहाँ पे हम समीकरण पहले बनाते थे फिर उनको हल करते थे, वो हमने पिछली कक्षाओं में सीखा है। अब हमारे पास इनके अलावा कुछ ऐसे कथन भी मिलते हैं जिनमें से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर चिन्ह प्रयुक्त करते हैं। बच्चों, जैसे छोटी कक्षाओं में को प्रश्न होते थे हमारे कि चार और पाँच के बीच इनमें से कोई एक चिन्ह हमने भरना है, तो ये चिन्ह जो है वो भी हम प्रयुक्त करते आए हैं और हम उनको प्रयुक्त करते भी हैं। जैसे कि आपकी कक्षा में सभी विद्यार्थियों की ऊंचाई 105 सेंटीमीटर से कम है, से कम है, तो ऊंचाई 105 सेंटीमीटर से कम है, तो इन्हें हम असमिकाएँ कहते हैं। असमिकाएँ हम निम्नलिखित स्थिति पर विचार करते हैं। रवि के पास 100 रुपये हैं। बच्चों, रवि के पास 100 रुपये हैं और उसने बाजार से घर का कुछ सामान लाना है। मान लो बाजार से उसने एक्स रुपए का सामान खरीद लिया। अब एक्स रुपए जो हैं वो 100 रुपये से कम होंगे या उसके बराबर होंगे, यानी जब उसके पास 100 ही रुपए हैं तो वो 100 रुपये से कम ही खर्चेगा या 100 रुपये खर्च सकता है पूरे के पूरे। तो हमारे पास यहाँ पर प्राप्त हुआ x छोटा होगा या बराबर होगा 100 से। तो बच्चों देखो, यहाँ पे इसको हम एक समीकरण नहीं बोल सकते क्योंकि समीकरण जो होगा उसमें बराबर का चिन्ह होता है। यहाँ पे x छोटा है या बराबर है, x छोटा है या बराबर है 100 से, तो ये एक समीकरण नहीं है, इसे हम असमिका कहते हैं।
परिभाषा। बच्चों, अब हम ये देखते हैं कि असमिका को हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं। एक असमिका दो वास्तविक संख्याओं या दो बीजीय व्यंजकों में से छोटा है, से बड़ा है, से छोटा या बराबर है या से बड़ा या बराबर है के चिन्ह के प्रयोग से बनती है। उदाहरण के लिए तीन छोटा है पाँच से, सात बड़ा है तीन से आदि संख्यांक असमिका के उदाहरण हैं। और x छोटा है पाँच से, यहाँ पे x का प्रयोग हुआ है और y बड़ा है या बराबर है माइनस आठ से इत्यादि, ये शाब्दिक असमिका के उदाहरण हैं। यानी कि जिन के अंदर हम ये वाले चिन्ह प्रयोग करेंगे वो असमिकाएं कहलाएंगी। तीन छोटा है या बराबर है x से और x छोटा है पाँच से, यहाँ पे दोनों तरफ चिन्ह लगे हुए हैं तो इसको हम द्विअसमिका का उदाहरण कहेंगे। A x plus B छोटा है जीरो से या पाँच वाई माइनस छः बड़ा है जीरो से, a x plus b y छोटा है जीरो से इत्यादि को हम सुनिश्चित असमिकाएं कहते हैं। सुनिश्चित का मतलब यहाँ पे कि ये छोटे हैं, ये हमें पता है। और ए एक्स की दो plus b x plus c, इसे हम द्विघातीय असमिका कहेंगे। देखो बच्चों, यहाँ पे ये भी सुनिश्चित असमिका है, ये भी सुनिश्चित असमिका थी। और जब हम से छोटा है या बराबर है, जब हम ये वाले दो चिन्ह प्रयोग करते हैं तो उसे हम सिर्फ असमिका कहेंगे। क्यों? क्योंकि जैसे तीन छोटा है चार से, या मैं यहाँ पे प्रयोग करूँ तीन छोटा है बराबर है चार से, तो बच्चों एक बार में एक ही होता है, या तो वो छोटा होगा या वो बराबर होगा या वो बड़ा भी हो सकता है। तो इसलिए इनको हम सुनिश्चित असमिकाएं कहते हैं और उसे हम सिर्फ असमिकाएं कहेंगे। एक चर राशि के रैखिक असमिकाओं का बीजगणितीय हल और उनका संख्या रेखा पर निरूपण। बच्चों, जैसे हम समीकरणों को हल करते थे उसी तरीके से हमने असमिकाओं को हल करना है, लेकिन यहाँ हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। वहाँ पे हम सीधा जैसे तीन एक्स बराबर दस है तो x बराबर दस बटे तीन लिख देते थे। यहाँ हम कुछ नियमों का प्रयोग करेंगे। नियम एक, एक असमिका के दोनों पक्षों में असमिका के चिन्हों को प्रभावित किए बिना समान संख्याएं जोड़ने अथवा घटाने पर उनमें कोई परिवर्तन नहीं आता। जैसे दो एक्स छोटा है दस से, अगर मैं इसके दोनों तरफ पाँच जोड़ दूं तो ये वैसे की वैसे ही रहेगी। तो दोनों तरफ हम कुछ बराबर जोड़ सकते हैं या कुछ बराबर घटा भी सकते हैं। नियम दो, किसी असमिका के दोनों पक्षों को समान धनात्मक संख्याओं से गुना या भाग किया जा सकता है। बच्चों देखो, अगर एक समिका मैं ले लूं x छोटा है पाँच से, तो गुना या भाग धनात्मक संख्या से, तो धनात्मक संख्या यानी मान लो मैं दोनों तरफ पाँच से गुना कर दूं, दोनों तरफ पाँच से गुना कर दिया तो इससे असमिका के चिन्ह पर कोई असर नहीं पड़ेगा, असमिका का चिन्ह वैसा का वैसा ही रहेगा। अगर मैं यहाँ भाग कर देता x भाग तीन और पाँच भाग तीन, तो भी वो वैसा का वैसा ही रहेगा, असमिका का चिन्ह प्रभावित नहीं होगा। लेकिन दोनों पक्षों को समान ऋणात्मक संख्या से गुना या भाग करूंगा, जब समान ऋणात्मक संख्या या समान ऋणात्मक संख्या से गुना या भाग करूंगा, जैसे x छोटा है पाँच से, यहाँ पे मैं माइनस दो से गुना कर दूं, ऋणात्मक संख्या से गुना कर दूं, और यहाँ पे पाँच को भी माइनस दो से गुना करूंगा, तो ये जो चिन्ह है से छोटा है, ये चिन्ह बदल जाएगा, बड़ा हो जाएगा ये वाला। इसका एक उदाहरण इस तरह से भी लेके चलते हैं बच्चों, जैसे चार छोटा है पाँच से, जब चार पाँच से छोटा है तो दोनों तरफ जब मैं माइनस से गुना करूंगा तो माइनस चार और माइनस पाँच, तो बेटा अब माइनस चार बड़ा होता है माइनस पाँच से, तो ये जो चिन्ह है वो से छोटा है की जगह से बड़ा, वो हो गया से बड़ा है, ये चिन्ह बदल जाएगा, चिन्ह प्रभावित हो जाता है। तो जब हम दोनों पक्षों में समान धनात्मक संख्या से गुना या भाग करते हैं तो चिन्ह नहीं बदलता, चिन्ह वही रहता है। और जब हम दोनों पक्षों में ऋणात्मक संख्या से गुना या भाग करेंगे तो ये जो चिन्ह है वो बदल जाता है। तो ये दो नियम थे बच्चों। बच्चों आइए एक उदाहरण से इनको समझते हैं। उदाहरण एक, तीस एक्स छोटा है दो सौ को हल कीजिए जब x एक प्राकृत संख्या है। भाग एक में हमने x को एक प्राकृत संख्या लेके चलना है, भाग दो में x एक पूर्णांक है, x को एक पूर्णांक लेके चलना है। तो तीस एक्स छोटा है दो सौ से, इसको हल करने के लिए बच्चों x का हमने यहाँ पे x के मान निकालने हैं। तो x का मान निकालने के लिए इसको 30 से भाग करना पड़ेगा। 30 एक धनात्मक संख्या है, दोनों तरफ जब 30 यानी कि धनात्मक संख्या से भाग करेंगे तो असमिका का चिन्ह प्रभावित नहीं होगा। दोनों तरफ 30 से भाग कर दो, 30 से भाग करेंगे तो इधर x रह जाएगा, इधर आ जाएगा दो सौ बटे तीस। इस जीरो को इस जीरो से काट देंगे बच्चों, x छोटा आ जाएगा छः पॉइंट छः से। अब भाग एक में x एक प्राकृत संख्या है। X क्या है? एक प्राकृत संख्या है। तो प्राकृत संख्या जो है वो एक से शुरू होती है, एक दो तीन इस तरह से। तो x छोटा है 6.6 से, 6.6 से छोटी प्राकृत संख्याएं हमारा हल होंगी। तो x बराबर आ जाएगा एक दो तीन चार पाँच और छः तक लेके चलेंगे बच्चों, क्योंकि 6.6 से छोटा, 6.6 से छोटी प्राकृत संख्या 6 होगी, तो इसको हम 6 तक लेके चलेंगे। भाग दो में x एक पूर्णांक है, x एक पूर्णांक है तो पूर्णांक जो है वो माइनस वाले भी होते हैं, जैसे माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ज़ीरो, एक, दो, इस तरह से। तो यहाँ पे हमने पूर्णांक में अपना उत्तर देना है, तो x बराबर हो जाएगा माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार और पाँच, छः तक, क्योंकि x छोटा है 6.6 से। 6.6 से छोटा पूर्णांक कौन सा होगा बच्चों? अब 6। जब x एक प्राकृत संख्या थी तो हमने अपने उत्तर को एक से शुरू करना है, और जब x एक पूर्णांक है तो हमने सारी ऋणात्मक संख्याएं ले ली, ज़ीरो ले लिया और 6 तक की जो है धनात्मक संख्याएं हमने लेनी है। तो ये हमारे दो जो भाग थे उनके उत्तर आ गए। आइए बच्चों एक और उदाहरण देखते हैं। उदाहरण दो, हल कीजिए तीन एक्स माइनस चार बटे दो बड़ा है या बराबर है x प्लस एक बटे चार माइनस एक से, और इस हल को बच्चों हमने संख्या रेखा पर भी आलेखित करना है। संख्या रेखा को हमने छोटी कक्षाओं में पढ़ा हुआ है, तो पहले इसको हल करते हैं। तीन एक्स माइनस चार बटे दो बड़ा है या बराबर है x प्लस एक बटे चार माइनस एक। अब दाएं पक्ष में चार पहले लघुत्तम लेके चलेंगे, तीन एक्स माइनस चार बटे दो बड़ा है बराबर है चार लघुत्तम लेके चलेंगे बच्चों, तो x प्लस एक माइनस चार हो जाएगा।
ये दो और ये चार आपस में काट सकते हैं, काट के क्या रह जाएगा दाएं पक्ष में दो, तो मेरे पास आ गया तीन एक्स माइनस चार बड़ा है बराबर है एक्स माइनस तीन बटे दो। अब बच्चों यहाँ पे बटे में दो है, इस दो को ख़त्म करना है हमने, तो दोनों तरफ दो से गुना कर दो, या ऐसे भी कह सकते हो क्योंकि ये दो धनात्मक है, इस दो को हम ऊपर बाएं पक्ष में गुना कर सकते हैं। तो दोनों तरफ या तो दो से गुना करेंगे हम, तो दोनों तरफ दो से गुना करूँगा तो यहाँ तीन एक्स को दो से गुना करूँगा क्या आ जाएगा छः एक्स माइनस चार को दो से गुना करेंगे आठ बड़ा है या बराबर है x माइनस तीन से। इस x को छः एक्स की तरफ लेके आएंगे, माइनस का हो जाएगा और आठ को उधर ले जाओ तो पाँच एक्स बड़ा है बराबर है पाँच से। अब पाँच एक्स में पाँच धनात्मक है तो दोनों तरफ जब पाँच से भाग करेंगे तो असमिका का चिन्ह परिवर्तित नहीं होगा, बड़ा है बराबर है एक से रह जाएगा। तो बच्चों इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, x एक से बड़ा या बराबर है, तो बड़ा है या बराबर है के लिए हम ये वाली ब्रैकेट प्रयोग करेंगे एक से लेकर इन्फिनिटी तक। अब इसको हमने संख्या रेखा पर निरूपित करना है। संख्या रेखा में बीच में अगर जीरो ले लूं तो उसकी जीरो के दाईं तरफ धनात्मक संख्याएं आ जाएंगी और बाईं तरफ ऋणात्मक आ जाएंगी। अब हमारा x क्या आया था, एक से बड़ा या बराबर, एक से बड़ा या बराबर है तो बराबर भी है, जब बराबर भी होता है तो हम यहाँ पे एक डार्क जो है वृत्त बनाएंगे और इसको इस तरफ इस तरह से थोड़ा कालापन इसमें कर देंगे, थोड़ा यहाँ पे मोटी लाइन खींच देंगे। तो एक से लेकर, क्योंकि एक पे है, एक एक के ऊपर आपने इसको पूरा वृत्त को भर देना है इस तरह से। ये हमारा संख्या रेखा पर निरूपण हुआ। बच्चों यहाँ पे अगर से बड़ा या बराबर ना होता, बराबर का चिन्ह ना होता, मान लो इस सिर्फ ये वाला से बड़ा चिन्ह होता तो हम यहाँ पे ए, एक के ऊपर जो हमने इसको वृत्त को भर दिया, यहाँ पे हम लोग इस तरह से बनाते, एक से लेकर इन्फिनिटी तक।
अगर आपके प्रश्न में बराबर का चिन्ह है, इसका मतलब एक भी इस उत्तर में शामिल है। जब एक भी इस उत्तर में शामिल है तो उसको दिखाने के लिए हम यहाँ पे इसको डाक करेंगे। और जब शामिल नहीं है, जब x बड़ा आता है एक से, अब x एक एक से बड़ा है, सुनिश्चित है ये, x एक से बड़ा है तो x एक के बराबर नहीं है, तो यानी कि एक के बराबर नहीं है, उसको दिखाने के लिए हम यहाँ पे सिर्फ एक वृत्त बनाएंगे खाली। तो बच्चों इस तरह से इसको हमने हल करना है। आइए इसके ऊपर एक और उदाहरण लेते हैं। उदाहरण तीन, x बटे दो बड़ा है या बराबर है पाँच एक्स माइनस दो बटे तीन माइनस सात एक्स माइनस तीन बटे पाँच को हल कीजिए तथा हल को संख्या रेखा पर आलेखित कीजिए। इसको हल करना है और हल को संख्या रेखा पर आलेखित करना है। तो x बटे दो बड़ा है या बराबर है पाँच एक्स माइनस दो बटे तीन माइनस सात एक्स माइनस तीन बटे पाँच। अब दाएं पक्ष में तीन और पाँच का हम लघुत्तम लेके चलने चलेंगे। यहाँ पे हमारे पास दाएं पक्ष में दो पद हैं, पहले हम इनको हल करेंगे। तो उनको हल करने के लिए तीन और पाँच का लघुत्तम पंद्रह ले लिया। पाँच एक्स माइनस दो को पाँच से गुना करेंगे और सात एक्स माइनस तीन को तीन से गुना करेंगे। तो गुना करने पर हमारे पास क्या आएगा बच्चों, पाँच गुना पाँच पच्चीस एक्स और पाँच गुना माइनस दो माइनस के दस, माइनस तीन गुना सात एक्स तो माइनस के इक्कीस एक्स, माइनस तीन गुना माइनस तीन प्लस के नौ और दाएं पक्ष में नीचे पंद्रह है। तो हमारे पास आ गया x बटे दो बड़ा है या बराबर है पच्चीस एक्स माइनस दस माइनस इक्कीस एक्स प्लस नौ बटे में पंद्रह। अब पच्चीस एक्स माइनस इक्कीस एक्स कितने होते हैं बच्चों, चार एक्स और माइनस दस प्लस नौ माइनस का एक, तो मेरे पास बन गया x बटे दो बड़ा है या बराबर है चार एक्स माइनस एक बटे पंद्रह के। अब दो और पंद्रह दोनों ही धनात्मक हैं, तो इसको अगर मैं पंद्रह से गुना करूंगा और इसको मैं दो से गुना करूंगा तो असमिका का चिन्ह जो है वो प्रभावित नहीं होगा, वो वही रहेगा। तो x बटे दो को पंद्रह से गुना करते हैं, पंद्रह एक्स बड़ा है या बराबर है, इस दो को ऊपर गुना करेंगे तो दो गुना चार एक्स आठ एक्स बन गए, दो गुना माइनस एक माइनस के दो बन गए। अब इस आठ एक्स को पंद्रह एक्स की तरफ लेके आते हैं, तो पंद्रह एक्स माइनस आठ एक्स बड़ा है या बराबर है माइनस दो के। पंद्रह एक्स में से आठ एक्स घटाएंगे तो सात एक्स आ गया, सात एक्स बड़ा है या बराबर है माइनस दो के। अब बच्चों हमने यहाँ पे x के मान निकालने होते हैं, तो x का मान निकालने के लिए दोनों तरफ हमें सात से भाग करना है और सात एक धनात्मक संख्या है यहाँ पे, तो धनात्मक संख्या से भाग करने पर ये बड़ा है या बराबर है का चिन्ह वही रहेगा, तो x बड़ा है या बराबर है माइनस दो बटे सात बन गया। X बड़ा है या बराबर है माइनस दो बटे सात। तो इसको हम इस तरह से भी बच्चों लिख सकते हैं, माइनस दो बटे सात से लेकर, क्योंकि बड़ा है इन्फिनिटी तक। इसको अब हमने संख्या रेखा पर निरूपित करना है। जीरो जीरो के दाईं तरफ धनात्मक संख्याएँ इन्फिनिटी तक और इधर ऋणात्मक संख्याएँ माइनस इन्फिनिटी तक। तो माइनस दो बटे सात बच्चों जीरो और माइनस एक के बीच में यहाँ यहाँ कहीं आएगा, क्योंकि बड़ा है या बराबर बराबर का चिन्ह भी यहाँ पे है साथ में, तो यहाँ पे हम एक भरा हुआ वृत्त बनाएँगे और बड़ा है, इससे बड़ा है उस तरफ जाएगा, दाईं तरफ जाएगा, तो वहाँ पे हम लाइन को मोटा कर देंगे। ये वाले जो सारे बिंदु हैं संख्या रेखा पर वो हमारा हल है। इस असमिका का हल हमारे पास जो बिंदु आएँगे संख्या रेखा पर, यहाँ से लेकर माइनस दो बटे सात से लेकर इन्फिनिटी तक जितने भी बिंदु इसके अंदर हैं वो सारे के सारे हमारी असमिका का हल है। आइए बच्चों एक और उदाहरण देखते हैं। उदाहरण चार, रवि ने पहली दो एकक परीक्षा में सत्तर और पिचहत्तर अंक प्राप्त किए हैं। वह न्यूनतम अंक ज्ञात कीजिए जिसे वह तीसरी एकक परीक्षा में पाकर साठ अंक का न्यूनतम औसत प्राप्त कर सके। यानी दो परीक्षाओं में उसने सत्तर और पिचहत्तर अंक प्राप्त कर लिए। तीसरी परीक्षा के अंक हमने ज्ञात करने हैं ताकि उसका न्यूनतम औसत साठ हो जाए। तो मान लेते हैं तीसरी एकक परीक्षा में प्राप्त अंक उसको x है और पहली दो एकक परीक्षाओं में प्राप्त अंक हो गए सत्तर व पिचहत्तर। तो इसका जो औसत है वो बन जाएगा x प्लस सत्तर प्लस पिचहत्तर बटे में तीन। अब हमें प्रश्न में क्या दिया है बच्चों कि जो औसत है कम से कम साठ होना चाहिए, कम से कम साठ होना चाहिए, ज़्यादा भी हो सकता है, तो कम से कम साठ, ज़्यादा भी। तो ये उसका जो है तीनों कक्षाओं, तीनों एकक परीक्षाओं का औसत आ गया। तीनों एकक परीक्षाओं का औसत ज़्यादा भी हो सकता है साठ से, न्यूनतम साठ है यानी वो साठ के बराबर भी हो सकता है। तो औसत जो है वो साठ से बड़ा होगा या बराबर होगा। अब हमने इसको हल करना है। तो x प्लस सत्तर प्लस पिचहत्तर बटे तीन बड़ा है बराबर है आ गया साठ से। तो x प्लस एक सौ पैंतालीस बटे तीन बड़ा है बराबर है साठ से। इस तीन को साठ से गुना कर देंगे क्योंकि तीन धनात्मक संख्या है।
ये आ जाएगा 180। तो x का मान निकालना है हमने 180 माइनस एक सौ पैंतालीस। तो x बड़ा है बराबर है कितना आ गया बच्चों? 35। तो वो कितने कम से कम अंक प्राप्त करे ताकि औसत जो है उसका 60 बन जाए, न्यूनतम 60 बन जाए। तो कम से कम, कम से कम कितने अंक आ गए उसके बच्चों? 35। आइए बच्चों अब हम गृह कार्य को देखते हैं। गृह कार्य में बच्चों आपने ये दो प्रश्न हल करने हैं। प्रश्न संख्या एक, निम्नलिखित को वास्तविक संख्या x के लिए हल कीजिए तथा हल को संख्या रेखा पर आलेखित कीजिए। प्रश्न संख्या एक के दो भाग हैं बच्चों। भाग एक में हल करना है आपने तीन गुना एक्स माइनस दो बटे पाँच से छोटा है या बराबर है पाँच गुना दो माइनस एक्स बटे में तीन से, और भाग दो में एक बटे दो ब्रैकेट के अंदर तीन एक्स बटे पाँच प्लस चार से बड़ा है या बराबर है एक बटे तीन ब्रैकेट में एक्स माइनस छः से। तो इन दोनों भागों को आपने प्रश्न एक में हल करना है। प्रश्न संख्या दो, एक त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा सबसे छोटी भुजा की तीन गुनी है तथा त्रिभुज की तीसरी भुजा सबसे बड़ी भुजा से दो सेंटीमीटर कम है। तीसरी भुजा की न्यूनतम लंबाई ज्ञात कीजिए जबकि त्रिभुज का परिमाप न्यूनतम इकसठ सेंटीमीटर है। तो बच्चों गृह कार्य में आपने ये दो प्रश्न हल करने हैं। बच्चों उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये अध्याय समझ आ गया होगा। धन्यवाद।